हेलो दोस्तों, मैं हूं doctor Pooja Kadhi, obstetrician and gynaecologist, practicing since fifteen years from Raipur. आज हम बात करेंगे कॉपर-टी के बारे में, जो कि जिसे कि इंट्रायूट्राइन कॉपर डिवाइस कहते हैं। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि contraception मतलब बर्थ कंट्रोल के कौन से कौन से तरीके होते हैं और कौन से आप अपना सकते हैं। ये हमारा एक women health awareness channel है। अधिक से अधिक जानकारी के लिए इसे सब्सक्राइब करें। तो जानिए कि कॉपर-टी के क्या फ़ायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं। आम जनता में इस बारे में बहुत सारी भ्रांतियां हैं, तो अगर आपको कोई इसमें क्वेश्चन है, कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं, हम उसका जवाब देने की ज़रूर कोशिश करेंगे। So what is copper T? Copper T एक टी शेप डिवाइस होता है जिसमें कि कॉपर का फिलामेंट लगा होता है। ये फिलामेंट इसलिए लगा होता है कि वो एंटी इन्फ्लेमेशन का थोड़ा काम करता है और कॉपर-टी यूट्रस में फिट किया जाता है जिससे कि pregnancy ना रुक पाए। कॉपर-टी के यह बेनिफिट्स है कि वह एक बहुत ही सेफ, इफ़ेक्टिव तरीका है और लॉन्ग एक्टिंग है। लॉन्ग एक्टिंग रिवर्सिबल कॉन्ट्रासेप्टिव में आता है, मतलब कि आप इसे लंबे समय तक लगा के रख सकते हैं और रिवर्सिबल है, मतलब इससे अगर आप जब चाहें तब इसे निकलवा भी सकते हैं। इसमें तीन साल, पाँच साल या दस साल ऐसे अलग-अलग तरह की कॉपर-टी मार्केट में अवेलेबल है। अधिक जानकारी के लिए आप अपने Gynecologist से संपर्क कर सकते हैं कि आपको कब लगवाना है और कब निकलवा सकते हैं। कॉपर-टी उम्र के कोई भी पड़ाव में लगा सकते हैं। जब भी आपका रिप्रोडक्टिव पीरियड स्टार्ट होता है इसे आप लगवा सकते हैं, चाहे डिलीवरी के बाद, चाहे एबॉर्शन के बाद, या फिर अगर दो बच्चों में स्पेसिंग करना हो, या फिर कोई इमरजेंसी contraception के तरीके में भी इसका यूज़ किया जाता है। अगर five within five days of unprotected intercourse copper T लगा दिया जाए तो इससे बहुत अच्छा इफेक्ट रहता है और आप लंबे समय तक के contraception यूज़ कर सकते हैं। इसे ब्रिजिंग मेथड ऑफ contraception भी कहते हैं। कॉपर-टी किसके लिए उपयुक्त नहीं है? अगर यूट्रस में कोई गठान है जो कि अंदर की तरफ बढ़ रही हो, जैसे कि सबम्यूकस फाइब्रॉइड है, या फिर वो कैविटी का शेप जो है वो डिस्टॉर्ट कर रही हो, या कोई इन्फेक्शन है जैसे कि पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिसीज, या अनडायग्नोस्ड vaginal bleeding है, मतलब कि जिसका कोई कारण हमें पता नहीं है, या फिर सस्पिशियस एंडोमेट्रियल और सर्वाइकल कार्सिनोमा है, मतलब कि अगर कोई कैंसर के लक्षण है, तो इन सब में कॉपर-टी नहीं लगवानी चाहिए। यूट्राइन एबनॉर्मलिटीज़ जो कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटीज़ रहती हैं, जैसे कि बाइकॉर्नेट यूट्रस या सेप्टेट में भी इसे उतना अच्छे से काम नहीं करता है। फिर कॉपर-टी लगाने के लिए क्या हमें कब जाना चाहिए, क्या सावधानी बरतनी चाहिए? पीरियड्स के बाद कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो है वो पीरियड्स के within first five days use करना स्टार्ट करते हैं। कॉपर-टी में ये within first ten days use कर सकते हैं, लगवा सकते हैं। जब भी माहवारी ख़त्म हो जाए, पीरियड्स बंद हो जाए, उस टाइम पे आपका जो सर्विक्स है, माउथ है, वो थोड़ा ओपन रहता है, तो ये लगाने में आसानी होती है और आपके नेक्स्ट उसी साइकिल से वो इफ़ेक्ट भी करता है, काम करता है। तो उस साइकिल से आपका गर्भ निरोधक उपाय स्टार्ट हो जाता है। सो पीरियड के जब भी आप लगवाने जाएं तो उससे पहले आपको थोड़ा पेन किलर मेडिसिन दिया जाता है ताकि आपको उसमें ज़रा पेन महसूस ना हो। कॉपर-टी यूट्रस में ओ पी डी प्रोसीजर ही होता है, इसके लिए कोई एनेस्थीसिया या फिर कोई ऑपरेशन या चीरे की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप पाँच मिनट में कॉपर-टी लगा के अपने घर वापस जा सकते हैं। अगले महीने आपको फिर से चेकअप के लिए आना रहता है, जो कि अगले माहवारी के बाद आप इसे चेक करवा सकते हैं। आप इसे घर पे भी चेक कर सकते हैं, जैसे कि अगर वो थ्रेड अगर आप फील करें तो आपको पता रहता है कि अब आपकी कॉपर-टी सही जगह पर है। कॉपर-टी रिमूवल एक बहुत ही इजी प्रक्रिया है। कॉपर-टी रिमूवल के लिए आपको ओ पी डी में ही आना है। यह भी ओ पी डी प्रोसीजर है, इसके लिए भी आपको कोई एडमिशन या कोई प्रोसीजर एनेस्थीसिया देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और बहुत इजी वे में with in fraction of minute हो जाता है। कॉपर-टी के बारे में कई सारी भ्रांतियां हैं, जैसे कि कॉपर-टी से बहुत तकलीफ़ होती है या सूट नहीं करती है या फिर वह माइग्रेट हो जाती है पेट में। बहुत रेयर केस, जैसे कि लाखों में एक में यह कॉपर-टी माइग्रेट या मिसप्लेस हो सकती है या थ्रेड गायब हो सकता है। कई केसेस में अगर थ्रेड ना दिखे या कॉपर-टी भूल जाते हैं, अगर कई बार मेनोपॉजल एज में लोग आते हैं, पेशेंट्स आते हैं जिसमें कि कॉपर-टी भूल जाते हैं, तो उस कंडीशन में हिस्ट्रोस्कोपी द्वारा कॉपर-टी को निकाला जा सकता है। अगर कॉपर-टी के अगर side-effects पूछे जाएं तो side-effects में थोड़ा बहुत हैवी ब्लीडिंग या मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स या फिर एक्टॉपिक pregnancy का बहुत ही माइन्यूट रिस्क रहता है। वो कि दवाइयों से कॉपर-टी के से रिलेटेड जो हैवी ब्लीडिंग है या थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा ब्लीडिंग एक दो दिन का रहता है, उसे दवाइयों के ज़रिए कम किया जा सकता है। कॉपर-टी यह बहुत ही अच्छा उपाय है जो कि सेफ़ है और इफ़ेक्टिव है और लॉन्ग एक्टिंग है। इसे इमरजेंसी contraception के तौर पे भी काम किया जा सकता है, जो कि लंबे समय पे भी काम करता है। कॉपर-टी तीन साल, पाँच साल या दस साल तक तक के आती है और इसे आप जब चाहे तब बीच में भी निकलवा सकते हैं। सो, अधिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे आगे वाले वीडियो में हम ओसी पिल्स के बारे में बात करेंगे कि गर्भनिरोधक गोलियां कैसे यूज़ करते हैं। धन्यवाद।